ये देखिए गाइस, हमारी यम्मी टेस्टी क्रीमी टेक्सचर वाली matka kulfi, जिसमें ना हम कैरमल का यूज़ करेंगे, ना ब्रेड का यूज़ करेंगे, ना ही बहुत ज़्यादा दूध का यूज़ करेंगे और ना ही कॉर्नफ्लोर, ना ही कंडेन्स मिल्क, ना ही मावा। तो देखिए हम इसका यूज़ क्या करेंगे आज इतना यम्मी टेस्टी आइसक्रीम बनाने के लिए, जो कि बच्चे मांग मांग कर खाएंगे, एकदम delicious tasty yummy ice cream. तो देखिए हम आपको पूरी की पूरी आइसक्रीम कट करके दिखा रहे हैं। तो हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस आज हम बनाने जा रहे हैं Matka Malai Kulfi, बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी, सिर्फ सिर्फ दो से तीन इंग्रेडिएंट्स है। तो चलिए देखते हैं देखते हैं घर के ही मेन इंग्रेडिएंट से जो सबके घर में होते हैं उपस्थित।
है और हमने ले लिए हैं केक रस। आज तक आपने यूट्यूब पर, पूरे यूट्यूब पर ऐसी वीडियोस नहीं देखी होगी जिसमें केक रस यूज़ किए गए हों। तो हमने छः से सात केक रस ले लिए हैं। तो चलिए देखते हैं कि कैसे बनानी है। पहले हमने एक पैन ले लिया है जिसको हमने वॉश कर लिया है, जिससे कि तली में दूध ना चिपके। और इसको हमने हैवी बॉटम का दूध पैन लिया है और इसमें हम फुल फैट मिल्क ऐड करेंगे। तो ये हमारा दूध दो ग्लास दूध है, देख सकते हैं, क्योंकि Kulfi वगैरह है, फुल फैट दूध, फैट वाला दूध होता है ना, वो उसमें ज़्यादा अच्छा लगता है। तो ये देखिए जो रस्क हमने लिए थे वो हमने मिक्सी के ग्राइंडर में डालकर तोड़ दिए हैं और उसको ग्राइंड कर लिया। तो देखिए क्वांटिटी के हिसाब से ये पीस पीस कर आधा कटोरी हो गया है, यानी आधा बाउल। तो ये देखिए दूध भी हमारा बॉयल हो चुका है, इसको हम बॉयल करने तक कुक करेंगे। तो ये देखिए अच्छे से बॉयल आ जाएगा। ये देखिए अच्छे से बॉयल आ चुका है। तो अब हम इसमें हम डाल देंगे अपना जो हमने पीस कर रखा था इंग्रेडिएंट, यानी सूखी हुई ब्रेड का चूरा। तो ये कहीं कहीं पर इसको रस कहते हैं, कहीं कहीं पर केक रस कहते हैं। तो अपने हिसाब से आप समझ लीजिएगा कि क्या करना है। और आप इस चीज़ से बिल्कुल फ़िक्र ना करें कि इसमें गांठें पड़ जाएंगी, कोई प्रॉब्लम नहीं। ये देखिए सारी की सारी गांठें टूट गई हैं अच्छे से। तो इसको हम अच्छे से पका लेंगे। अब हम इसको इतना पकाएंगे कि ये क्वांटिटी में हाफ रह जाए। तो देखिए ये हमारा कितना गाढ़ा हो गया है पकते पकते। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे चीनी। तो ये देखिए हाफ कटोरी चीनी, यानी जितने हमने रस्क लिए थे जितना कटोरी, तो उतनी ही हमने चीनी ले ली है। तो ये देखिए इस हाफ कटोरी या हाफ बाउल चीनी इसमें ऐड कर देंगे और मिक्स करने तक पकाएंगे। तो बस इससे ज़्यादा नहीं पकाना है, बस चीनी पिघल जाए हमारी, मेल्ट हो जाए, इतना ही हमें इसे कुक करना है। तो आप देख सकते हैं कि जो आसपास लग जाता है उसको भी आप छुटा लें और उसी में मिक्स करते जाएं। तो देखिए एक हमने पाँच से छः चुटकी इलायची पाउडर डाल दिया है। तो ये देखिए आप देख सकते हैं ये कितना थिक हो गया है कि अच्छे से हमारे स्पैचुला पर कोट हो रहा है, बस इसी तरह से हमको चाहिए। तो ये देखिए अच्छे से स्पैचुला पे कोट हो रहा है, तो बस इतना ही थिक हमें चाहिए। तो इसको अब हम करेंगे ठंडा अच्छे से। हमने अपना फ्लेम बंद कर दिए, अपनी फ्लेम बंद कर दिया और इसको करेंगे हम ठंडा। तो ठंडा करते हुए इसे हमें कुक करना है। देखिए हमारी कढ़ाई हैवी बॉटम की है तो अगर छोड़ देंगे तो जल जाएगी, इसलिए हम इसे चलाते रहेंगे और चलाते हुए ठंडा कर लेंगे। और इसमें अब हम डालेंगे नमक दो से तीन पिंच, क्योंकि matka kulfi में नमक का टेस्ट आता रहता है तो वो बहुत टेस्टी लगता है। और वैसे भी कोई भी मीठी चीज़ में आप नमक ऐड करें तो उसका टेस्ट इन्हेंस हो जाता है। तो ये देखिए ठंडा कर लिया है, हमने ग्राइंडर में डाल दिया है। अब ग्राइंडर में हमने ग्राइंड कर लिया तो देखिए दो मिनट के लिए ग्राइंड किया था और कितना स्मूथ पेस्ट हो गया। तो अब इसमें इसको Kulfi का रिचनेस देने के लिए एक बाउल हमने डाल दिया है फुल फैट, आराम से अच्छे से मलाई, ठीक है। आपके पास अगर मलाई ना हो तो आप क्रीम भी ले सकते हैं मार्केट वाली। तो हमने मलाई यूज़ करी है। तो ये देखिए इस तरह से मलाई हमने मिक्स कर दी है, मगर ध्यान रहे मलाई ऐड करने के बाद ज़्यादा ग्राइंडर को चलाना नहीं है। और अब हम अपने मोल्ड में इसको भर के जमने के लिए रख देंगे। तो देखिए इस तरह का मोल्ड ना हो तो आपके पास ग्लास हो तो किसी भी तरह से ग्लास आप ले लें, छोटी बड़ी जिस भी तरह की हो आपके पास। तो चलिए हम अपना मोल्ड में भरते हैं। तो ये देखिए, देखिए गाइस एक बात और, मलाई को जब हम मिक्सी में ग्राइंडर में डालकर ग्राइंड करते हैं तो कोशिश ये करें कि मलाई बिल्कुल ठंडी एकदम चिल्ड हो, वरना इसको मिला मिक्स करते समय आप ज़्यादा फेंट देंगे तो उससे मक्खन निकल आएगा। तो ये देखिए ग्लास मोल्ड भर गया है और एक हमारी ग्लास भी। तो अगर आपके पास सिल्वर फाइल पेपर हो तो वो लगा दीजिए, नहीं तो आप इस तरह से कोई भी पॉलीथीन लगा करके प्लास्टिक लगा सकते हैं, या फिर आप जैसे भी आप कवर कर पाएँ कवर कर दें, क्योंकि इससे आइस क्रिस्टल हमारे नहीं आएंगे। इस तरह से आप स्टिक लगाना चाहें तो स्टिक लगा सकते हैं। तो ये देखिए गाइस हमने लगा दी है। तो अब हमने उस अपने मोल्ड को रख दिया था फ्रीजर में जमने के लिए, पाँच से छः घंटे के लिए मैक्सिमम लगता है जमने के लिए। तो ये देखिए गाइस हमने अपना हमारी आइसक्रीम जम कर तैयार है। तो ये हमने निकाल दी है। तो देखिए इसका टेक्सचर, ये देखिए कितना अच्छे से जम गई है पाँच से छः घंटे में। तो देखिए इसकी स्टिक हमने लगाई थी पहले, फिर निकाल दी, क्योंकि हमें matka kulfi बनानी है। matka kulfi स्टिक लगा करके नहीं बनाते इसलिए। तो ये देखिए, और इसका टेस्ट तो एक बार अपने घर में आप बना करके देखेंगे ना, बच्चे और बड़े सभी आपके ही कहेंगे यही हमें matka kulfi वाली आइसक्रीम खानी है। तो देखिए इसमें हमने नाइफ़ लगा करके निकाल लिया है, क्योंकि हमने स्टिक नहीं लगाई थी, तो इस वजह से हमें निकालना पड़ा इस तरह से। तो देखिए अब हम कट करके देखेंगे, दिखाएंगे। ये देखिए कितना क्रीमी और कितना स्मूथ टेक्सचर आ रहा है, और इसे खाने के बाद बिल्कुल कोई ये नहीं कहेगा कि ये मार्केट की नहीं है। बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी। देखिए कटने में भी एकदम स्मूथली कट रही है।
तो आप देख सकते हैं कि कितनी टेस्टी आइसक्रीम हमारी बन करके तैयार हुई है। ये देख सकते हैं सारी की सारी हमने कट करके आपको दिखाई है। बच्चे हों या बड़े, सबको बहुत पसंद आने वाली है ये आइसक्रीम। सब आप लोगों से यही डिमांड करने वाले हैं, सब तारीफ़ करते हुए नहीं थकेंगे। तो ये देखिए, तो इसी तरह से हम निकाल करके रख लेंगे अपनी मोल्ड वाली भी। देखिए थोड़ी देर आप निकाल के बाहर रख दीजिए और नॉर्मल पानी में रख लीजिए तो ये आसानी से निकल आएंगी। तो ये इसका टेक्सचर देखिए, यम्मी टेस्टी कि एक बार खाएंगे भूल नहीं पाएंगे। तो अगर हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। बाय बाय।